नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे से होंगे। मित्रों, संसार में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जो शादी के बाद संतान सुख नहीं चाहता होगा। किसी किसी की संतान शादी के बाद समय पर होती है। वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी वैवाहिक जीवन काफी समय तक गुजर जाने के बाद भी बच्चे नहीं होते हैं। ज्योतिष में इसका भी कारण ग्रह नक्षत्रों की गलत स्थिति को बताया गया है। ज्योतिष में बताया गया है कि ये सब ग्रह नक्षत्रों की वजह से होता है। आइए ज्योतिष शास्त्र के माध्यम से जानते हैं कि क्यों होता है संतान प्राप्ति में विलंब। संतति सुख के लिए पंचम स्थान, पंचमेश, पंचम स्थान पर शुभाशुभ प्रभाव व बृहस्पति का विचार मुख्यतः किया जाता है। ज्योतिष के अनुसार मेष, मिथुन, सिंह, कन्या ये राशियां अल्प प्रसव राशियां है। वृषभ, कर्क, वृश्चिक, धनु, मीन ये बहुप्रसव राशियां है। पंचम स्थान में पाप ग्रह हो तो संतति सुख में बाधा आती है। पंचमेश यदि छह, आठ, बारह में हो या छह, आठ, बारह के स्वामी पंचम में हो तो संतान सुख बाधित होता है। पंचमेश अशुभ नक्षत्र में हो तो संतान प्राप्ति में विलंब होता है। पंचम का राहु पहली संतान के लिए अशुभ होता है। लग्न पर पाप प्रभाव हो तो संतति विलंब से होती है। लग्न, षष्ठ, सप्तम या अष्टम का मंगल संतान प्राप्ति में विलंब कराता है। स्त्री की कुंडली में लग्न पंचम, सप्तम, भाग्य या लाभ में शनि हो तो संतान देर से होती है। सूर्य शनि युति संतान प्राप्ति में विलंब और संतान से मतभेद दिखाती है। स्त्री के लिए प्रथम या सप्तम का मंगल कष्ट से संतान प्राप्ति का सूचक है। पंचम स्थान पर पापग्रहों की दृष्टि संतान प्राप्ति में विलंब कराती है। अगर किसी कारणवश संतान प्राप्ति में दिक्कत आ रही है तो ये ज्योतिष उपाय आपको संतान प्राप्ति में सहायता कर सकते हैं। यदि लग्न कुंडली में पंचमेश पीड़ित है तो उनकी आराधना करें। संतान सुख की प्राप्ति के लिए गुरु ग्रह की पूजा करें। गुरुवार के दिन गुड़ दान करें। गुरु ग्रह को मजबूत बनाने के लिए इन मंत्रों का जाप करें। देवाना च ऋषिना च गुरुं कांचन सन्निभम बुद्धिभूतम त्रिलोकेशंतं नमामि बृहस्पतिम। ग्रां ग्रीं ग्रौं सह गुर्वे नमः। ह्रीं गुर्वे नमः। ब्रिन बृहस्पते नमः। मदार की जड़ कमर में बांधें। यदि शादी के कई के वर्षों के बाद भी स्त्री गर्भवती नहीं हो पा रही है तो मदार की जड़ शुक्रवार को उखाड़ ले और उसे स्त्री की कमर में बांधने से गर्भधारण होता है। गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ करें। जो स्त्री गर्भधारण नहीं कर पा रही है उसे प्रतिदिन नहाकर गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से संतान धन प्राप्त होता है। नवग्रह की करे पूजा। संतान प्राप्ति के लिए नवग्रह पूजा कर सकते हैं।
इसके लिए आप किसी ज्योतिष विशेषज्ञ से घर या मंदिर में हवन व अभिषेक कराकर नवग्रहों की शांति की पूजा करवा सकते हैं। कहा जाता है कि ऐसा करने से सभी कमजोर ग्रह मजबूत होकर अपना शुभ प्रभाव देने लगते हैं। पशुओं को रोटी खिलाएं। हर महीने अपने परिवार के सदस्यों और घर में आने वाले मेहमानों की संख्या से ज्यादा रोटी बनाकर पशुओं को खिलाने से जल्द ही संतान की प्राप्ति होती है। गाय को खिलाएं आटे की लोई। अगर आपको बच्चे की चाहत है तो गेहूं के आटे की लोई बनाकर उसमें भीगी चने की दाल और थोड़ी सी हल्दी मिलाकर रोज गाय को खिलाने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। स्कंद माता की करे पूजा। मान्यता है कि स्कंद माता की पूजा से भी मातृत्व सुख प्राप्त होता है। स्कंद माता का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए इस मंत्र का जाप करें। सिंहासनगता नित्यम पद्माश्रित करद्वया शुभदास्तु सदा देवी स्कंद माता यशस्विनी। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।